अच्छा बताओ, वन जाने का विशेष कारण भगवान ने मुनिगण मिलन, मुनियों से मिलना। बोलो बताया मुनियों से मिलना? माता पिता को प्रसन्नता होनी चाहिए कि नहीं कि मुनि महात्माओं से मेरे बच्चे मिल रहे हैं। और एक बात बताएं, मुनि महात्माओं से मिल तो रहे हैं, लेकिन मुनि महात्मा मेरे बच्चों का सम्मान कर रहे हैं। बोलो ये उपलब्धि नहीं है तो क्या है? हैं? मुनि महात्मा क्या कर रहे हैं? मेरे बच्चों का सम्मान। और बोलो दशरथ जी महाराज के बेटों का सम्मान मुनि महात्माओं ने किया कि नहीं किया? जिस रास्ते से निकल गए लोग दौड़ पड़े कि नहीं दौड़ पड़े? कोई कंद मूल फल लेकर के दौड़ पड़ा, कोई जिसके पास जो था वो ले लेकर के सब दौड़े राम जी को देख करके। तो इसका मतलब क्या है? माँ बाप की कीर्ति पताका फैल रही होगी कि नहीं फैल रही होगी? हैं? ते पितु मातु धन जिन जाए, ओ धन्य स्वदेश जहां ते आए। बोलो भाई, वो नगर धन्य है, वो देश धन्य है, जहां से ये आए हैं, वो माता पिता धन्य है जिन्होंने इनको जन्म दिया है। तो बोलो माता पिता को धन्यवाद मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? माता पिता को धन्यवाद मिल रहा है। ये जहां जहां भी भगवान गए वहां सब ने दशरथ जी को धन्यवाद दिया है। यहां तक मैं कहता हूं कि केकई जी के विरोध में भरद्वाज जी ने स्पष्टीकरण दे दिया, तुम गलान जन जिए करो समुझ मात करतूत, तात केकई दोष नहीं गई गिरामती धूत। स्पष्ट कर दिया, तात केकई दोष नहीं गई गिरामती धूत। अब एक बात इसमें बहुत महत्वपूर्ण है प्यारे, क्या? कि भगवान राम पिताश्री को समझाए, कहे पिताजी आप मेरे लिए जीवित रहें, चौदह साल बाद मैं लौट के आऊंगा। लेकिन चौदह साल तक का रिजल्ट कैसा निकलता है जरा आप विचार तो कर लीजिए। अच्छा, आपका बेटा अगर अमेरिका के लोग डिमांड कर रहे हों और आप अपने बेटे को वहां भेज दें, तो ईमानदारी से बताओ, अगर अमेरिका पूरा प्रभाव बेटे से, तो बोलो भाई गांव में ही नहीं, प्रदेश में नहीं, देश में नहीं, आपको पूरे विश्व में सम्मान सेवा का संकल्प लेकर कहीं वो देश की रक्षा के लिए पाकिस्तान के बॉर्डर पर भेज दिया गया, और अगर आपका बेटा साहसपूर्वक, दृढ़तापूर्वक अपनी ड्यूटी का निर्वाह कर रहा है और कहीं ड्यूटी का निर्वाह करते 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 अभिनंदन जैसा हो गया, तो पूरे विश्व में अभिनंदन होता रहेगा उसका। बोलो होता रहेगा कि नहीं? पूरे विश्व में अभिनंदन होगा। बोलो होगा कि नहीं? और यही हुआ कि नहीं हुआ? बोलो भाई।
उसने वीरता का परिचय दिया, साहस का परिचय दिया, देशभक्ति का परिचय दिया और आज नाम था अभिनंदन, लेकिन वास्तव में अभिनंदन हो रहा है उसका। जगह जगह बंदन और अभिनंदन हो रहा है। इसलिए मैं कहता हूं कि केवल परिवार के लिए ही नहीं जीना चाहिए, देश और धर्म के लिए जीना चाहिए। किसके लिए? देश और धर्म के लिए जीना चाहिए। भगवान राम कहते हैं कि पिताश्री, आपके पुण्यों के प्रभाव से आज मैं आ गया हूं, लेकिन केवल आपके पुण्य अयोध्या तक सीमित न रहें, आपके पुण्यों का प्रकाश यत्र तत्र सर्वत्र हो जाए, ये राम की इच्छा है। इसलिए राम प्रणाम करके जा रहा है, आप आशीर्वाद दो कि ये राम आपके पुण्यों को प्रकाशित करे। बोलो संतान पुण्य है कि नहीं? माँ बाप की पुण्य क्या है? संतान है, ये माँ बाप की पुण्य है। जनक सुकृत मूरत वैदेही, दशरथ सुकृत रामधर देही, ये पुण्य है। ये संतान पुण्य, अच्छा अच्छा काम करे तो पुण्य, और संतान यदि पाप करे तो पाप। संतान यदि गलत काम करने लग जाए तो बोलो बाप के, माँ बाप के पाप ही आ जाते हैं सामने कि नहीं आ जाते हैं? ये पाप का प्रमाण है। भगवान राम ने कहा कि आपके पुण्य संपूर्ण जगत में प्रकाशित हो, इसके लिए आपको मैं प्रणाम कर रहा हूं, आप मुझे आज्ञा दें। भगवान ने प्रणाम किया। आप कहोगे लेकिन आज्ञा नहीं मिली, समझाया है, आज्ञा नहीं मिली। आज्ञा कैसे मिलेगी? अब ramayan पढ़ो आगे, आज्ञा भी मिलेगी। मिलेगी आज्ञा, क्योंकि ramayan में प्रमाण है, कहीं इधर उधर से थोड़ी दूंगा प्रमाण। ये तो समझाना हुआ, आज्ञा नहीं। दशरथ जी ने आज्ञा नहीं दी। जैसे ही भगवान राम चले, महाराज श्री दशरथ ने हाथ जोड़े ऐसे। किसको हाथ जोड़े? भगवान शंकर को। जैसे ही शिव जी को हाथ जोड़े तो शिव जी ने कहा क्या चाहते हैं आप? कहा मेरे राम को रोको रोको रोको। ये प्रमाण है ramayan का। सुमिरी महेश ही कहा निहोरी, ओ बिनती सुनहु सदा शिव मोरी। हमारी विनती सुनिए। शंकर जी तुरंत आ गए, आ गए शंकर जी। का क्या चाह रहे हैं आप? आस तोष तुम अवढर दानी। अच्छा बोलो भैया, शंकर जी दशरथ जी महाराज बुला रहे हैं तो शंकर जी आएंगे कि नहीं आएंगे? राम जी के पिता हैं, जब राम जी के पिता बुलाएंगे तो दशरथ जी, दशरथ जी बुलाएंगे तो आएंगे कि नहीं आएंगे शंकर जी? जब ऐरा गहरा नत्थू खैरा साधारण व्यक्ति बुलाता तो शंकर जी थोड़ा सा गंगा जल चढ़ा दो, धतूर का फल चढ़ा दो और कर दो, बस केवल इतने में प्रकट हो जाते हैं। कई जगह प्रकट हुए हैं, बहुत प्रमाण है। एक बार तो एक व्यक्ति हमारे ही पास आया, बोले महाराज जी, महाराज जी, हम कहा बोलो क्या बात है? बात यह है कि हम बहुत परेशान हैं। उनके क्यों? बोले हमारे पास साठ एकड़ जमीन है। तो हमने कहा परेशान क्यों हो, क्या बैंक में गिरवी रखी है, क्या बात है? बोले नहीं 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 वो कुछ नहीं। हमने कहा फिर क्यों परेशान हो? बोले मैरिज नहीं हुई और साठ एकड़ जमीन। तो हमने कहा तुम महात्मा बन जाओ, क्या दिक्कत है <clears throat> भाई, नहीं हुई मैरिज तो क्या दिक्कत है, चलो आओ चित्रकूट चलो, महात्मा बना दें आराम से। बोले वो तो सब ठीक है, लेकिन वंश कैसे चलेगा, वंश चलाने के लिए तो कुछ होना चाहिए। हमने कहा और वंश में सब मर गए तुम्हारे क्या, कि तुम ही अकेले बचे हो? बोले महाराज वंश तो है, लेकिन वंश में अपनी पिता की संतान तो हम अकेले ही हैं। तो हमने कहा तुम्हारे पास साठ एकड़ जमीन है <clears throat> लेकिन तुम्हारी शादी क्यों नहीं हुई, कि उम्र कितनी हो गई? बोले महाराज साठ साठ एकड़ जमीन है और साठ ही रनिंग में चल रहे हैं। अरे हमने कहा तब तो गड़बड़ है। हमने कहा सही बताओ तुम्हारी शादी क्यों नहीं हुई? बोले महाराज सही बतावें, हाँ, बचपन से ही शराब पीने की आदत पड़ गई थी और इतनी पी लेता था कि देखने वाले आते थे तो नाली में ही मेरा पता मिलता था उनको। हमने कहा कि अब तुझे शादी की याद क्यों आ रही है? बोले अब छोड़ दी है। अब बोले महाराज छोड़ दी है तो अब सोच रहे हैं कि ऐसा हो जाए तो ठीक रहे। हमने कहा देखो भैया, इतनी उम्र पर हम तुम्हें आशीर्वाद शादी वाला नहीं देंगे। क्यों महाराज क्यों नहीं दोगे? हमने कहा इसलिए कि बिना ब्रेक का मोटरसाइकिल, समझ लो। हमने कहा बिना ब्रेक का मोटरसाइकिल और बिना सबल विरोधी दल का प्रजातंत्र, समझ गए हो ना? बिना ब्रेक का मोटरसाइकिल और बिना सबल विरोधी दल का प्रजातंत्र और बुढ़ापे की शादी, ये इंसान को ये श्मशान तक पहुंचाने के लिए सुपर फास्ट ट्रेन का काम करते हैं। हमने कि हम नहीं ये आशीर्वाद दे सकते। क्यों भाई क्यों दें ऐसा आशीर्वाद? हमने कहा ये मेरे, बोले महाराज तो फिर हम जाएं? हमने कहा जाओ। तब तक एक व्यक्ति बोला, बोले सुनो ये तो महात्मा ही है, एक बहुत बड़े महात्मा है, हम तुम्हें पता दे रहे हैं। तो हमारे कान लग गए। हमने कहा कौन महात्मा के पास भेज रहा है भाई? कहे देखा महात्मा ने उदास कर दिया, कुछ दिया, तुम परेशान होते हो, महात्मा महात्मा महात्मा, क्या मिला तुम्हें बोलो? कहे मिला तो कुछ नहीं है। कहे हम बता रहे हैं पता तुम्हें, ऐसा महात्मा उसके पास जाओ जो सब कुछ मिले। कहे कौन है? बोले भोले बाबा।
भोले बाबा से बड़ा कोई, यही बात मैंने पहले कही थी नहीं प्रारंभ में कि भोले बाबा से बड़ा संत जो है दुनिया में है ही नहीं कोई। बोले भोले बाबा के पास जाओ, उनसे बड़ा महात्मा कौन है? तो हमें तसल्ली हो गई कि चलो हमारे मन की बात कह दी, क्योंकि भोले और किसी का नाम लेता तो गड़बड़ हो जाता कि नहीं हो जाता, पता नहीं हम क्या सोचने लगते। बोले भोले बाबा के पास जाओ, हमने कहा चलो अच्छी जगह भेज रहा है भोले बाबा के पास। बोले करना क्या पड़ेगा? बोले उन्हीं से मांग, उन्हीं से मांग। बोले प्रसन्न कब होंगे? बोले ज्यादा नहीं, गंगा जल चढ़ा देना, थोड़ा सा बेलपत्र चढ़ा देना, धतूर का फल चढ़ा देना, और थोड़ा सा मंत्र तो, तो तुम्हें आता नहीं, ऐसे कर देना मुंह से। बोले बस, बोले बस इतने ही। उसने यही जाके किया, लौट के आया, बोले रिजल्ट तो कुछ नहीं निकला। अरे बोले एक दिन में नहीं, दूसरे दिन भी चले जाओ, क्या दिक्कत है। दूसरे दिन गया, फिर लौट के आया, बोले दूसरे दिन भी कोई रिजल्ट। अरे बोले तीसरे दिन जाओ, निश्चित हंड्रेड वन परसेंट सफलता मिलेगी। तीसरे दिन गया और वास्तव में नियमानुसार उसने ये कार्य किया, शंकर जी प्रकट हो गए। बोले मांग वर, मांग वर, मांग वर। माथा पकड़ के रोने लगा। शंकर जी बोले रो क्यों रहा? अरे बोले वर तो हम ही हैं, बधू चाहिए। बोले तीन दिन तक पूजा की फिर भी बरई, डबल बर नहीं, बर तो हम ही हैं, हमें तो बधू चाहिए। तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि भोले बाबा इतने भोले हैं कि वरदान दे देते हैं। बोलो दे देते हैं कि नहीं? तो वही जब सामान्य से सामान्य हैरा गहरा नट्ठू खैरा जाते हैं, शंकर जी प्रसन्न हो जाते हैं। अब ये तो भगवान राम के पिता महाराज दशरथ हैं, बोलो बुलाएंगे शंकर जी को तो शंकर जी आएंगे कि नहीं आएंगे? और वास्तव में शंकर जी प्रकट हो गए। और जैसे प्रकट हुए कहा क्या चाहते हैं चक्रवर्ती सम्राट, बताओ क्या चाहिए? भगवान शंकर ने कहा जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, क्या चाहिए? दशरथ जी ने कहा महाराज आस तोष तुम अवढर दानी, आस तोष तुम अवढर दानी, आरती हरहु दीन जन जानी। तुम प्रेरक सबके हृदय सोमति राम ही देव।
बचन मोरि तज रही ग्रही परिहरशील सनेह। इसका मतलब है शंकर जी से भी दशरथ जी ने यही मांगा, बचन मोर तज रही ग्रही, घर में रहे, अयोध्या में रहे राम जी। क्यों यही मांगा कि नहीं मांगा? शंकर जी ने कहा ये कौन बड़ी बात है, इसके लिए आप इतने टेंशन में? कहे तो बस यही चाहिए, राम को रोको, राम को रोको, राम को रोको, आपकी बात राम नहीं टाल सकते हैं। इसका मतलब है कि दशरथ जी की एक परसेंट इच्छा नहीं है कि राम जी बन जाएं। तभी तो शंकर जी से भी कह रहे हैं, राम को बचन मोर तज राई ग्रही परिहरशील सने, राम को रोको।